नमस्कार, जनता टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रितेश कुमार गौतम। और वक्त हो चला है अपना प्रदेश उत्तर प्रदेश का। लखनऊ में मुख्यमंत्री yogi adityanath ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सीएम yogi ने विकसित भारत की संकल्पना पर आधारित bjp संकल्प पत्र के संबंध में अपनी बात भी रखी और युवाओं के लिए संकल्प पत्र को लेकर जानकारी दी। उन्होंने कहा कि मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरे होने की भी गारंटी। सुनिए।
भारत के संविधान के शिल्पी बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पावन जयंती के अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी जी के करकमलों से भारतीय जनता पार्टी का अठारहवीं लोकसभा के लिए अपना संकल्प पत्र जारी हुआ है। आपने कुछ चीजें संकल्प पत्र में देखी होंगी कि संकल्प पत्र की पहली चार प्रतियां जिन चार आधार स्तंभों को लेकर के यह चुनाव में भारतीय जनता पार्टी उतरी है, उन चार आधार स्तंभों को प्रतिनिधित्व करने वाली युवा, महिला, गरीब और किसान, एक एक प्रति उनको प्रधानमंत्री जी के करकमलों से प्रदान की गई। मित्रों, यह जो भी संकल्प पत्र भारतीय जनता पार्टी ने जारी किया है, आज भारतीय जनता पार्टी केवल एक राजनीतिक दल मात्र नहीं, बल्कि भारत की मिशन को विजन मान करके, भारत के विजन को मिशन मान करके उसको प्रभावी ढंग से लागू करने की एक सौ चालीस करोड़ लोगों की आकांक्षा का प्रतीक बना है।
उधर मिर्जापुर में bjp के संकल्प पत्र को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई, जिसमें स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री दयाशंकर मिश्रा दयालु ने शिरकत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि विकसित भारत की बात करने वाले देश में मुफ्त का अनाज दिए जाने के प्रश्न का सीधा जवाब देने से कतराने लगे और मीडिया को ही पार्टी बनकर प्रश्न पूछने वाला कहने लगे। सुनिए।
कोई ऐसा वादा इस देश के साथ किया हुआ नहीं है जो अधूरा हो, चाहे धारा तीन सौ सत्तर कश्मीर से हटाने का मुद्दा हो, चाहे भगवान राम मंदिर के निर्माण का मुद्दा हो, चाहे तीन तलाक के मुद्दे पर इस देश की मुस्लिम बहनों को हक दिलाने का मुद्दा हो। एक ऐसी सरकार, एक ऐसे लोग प्रश्न कर रहे हैं जिन लोगों ने देश की एक एक मुस्लिम एक मुस्लिम बहन को, शाहबानों को तीन तलाक के मुद्दे पर उसको हक न दिला पाया हो, वह कांग्रेस की सरकार आज प्रश्न कर रही हो। और मोदी जी ने इस देश की करोड़ों मुस्लिम बहनों को तीन तलाक के मुद्दे पर उनको हक दिला दिया। जिस कश्मीर के विषय को कांग्रेस ने पाल के रखा था देश के माथे पर कलंक के रूप में, लाखों लाख हमारे देश के हिंदुओं का जहां खून बहा हो, उसको मोदी जी ने एक झटके में मिटा दिया। पैंतीस से और तीन सौ सत्तर हटा दिया। एक देश में पत्थरबाजों से पूरा कश्मीर परेशान था, पूरे देश में आज कोई एक घटना नहीं हुई।
हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सैनी आज यूपी के दौरे पर रहे और इस दौरान उन्होंने सहारनपुर के नकुड़ में कैराना लोकसभा प्रत्याशी प्रदीप चौधरी के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर भी निशाना साधा, साथ ही पीएम मोदी की भी तारीफ की। लोकसभा चुनाव में पहले चरण के तहत मतदान में चंद दिनों का ही समय बाकी रह गया है। ऐसे में कांग्रेस ने सेना की तरह वॉर रूम बनाकर मॉनिटरिंग का काम शुरू कर दिया है। बता दें कि इंडिया गठबंधन का मुख्य धड़ा होने की भी जिम्मेदारी निभा रहा है। यूपी में कांग्रेस अपनी सत्रह सीटों के साथ सभी अस्सी सीटों पर हर पल नजर रख रही है। देखिए हमारे संवाददाता की रिपोर्ट।
अभी तक सेना के बॉर्डर पर जो है, देश के बॉर्डर पर जो सेना तैनात रहती, वहां वार रूम खोले गए, दिल्ली में खोले गए और जहां जहां उनकी मॉनिटरिंग की जाती है सेना मुख्यालय में मॉनिटरिंग की जा रही थी। लेकिन अब चुनाव को भी एक वार के रूप में देखा जाए, राजनीतिक पार्टियां भी वार के रूप में उसको देखती हैं और उन्होंने चुनाव की मॉनिटरिंग के लिए उनके क्षेत्र में क्या हो रहा है, किस क्षेत्र में कौन से प्रत्याशी की स्थिति में, उस जिलों से क्या रिपोर्ट आ रही है, उसकी टोटल मॉनिटरिंग की जा रही है। ये मैं इसमें कांग्रेस मुख्यालय में हूँ। कांग्रेस मुख्यालय में लोकसभा के जो है अस्सी सीटों की पूरी मॉनिटरिंग की जा रही है। लोकसभा के जो है डेस्क हेड तैयार किए गए जो दस हैं और डेस्क एग्जीक्यूटिव दस हैं और बाकी जो है कंप्यूटर एग्जीक्यूटिव तैनात किए गए। तो एक एक जो है जगह पर आठ आठ लोकसभा की जो है सीटों का मॉनिटरिंग की जा रही है। अब हमारे साथ जो है लगातार मैं देख रहा हूँ यहाँ जो तैनात किए गए कर्मचारी वो अपना लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं, देख रहे हैं कहाँ से क्या शिकायतें आ रही है, कहाँ से क्या फीडबैक आ रहा है, उसको फीड कर रहे हैं और उसके बाद वो जो है काम कर रहे हैं लगातार। इस स्थिति को लेकर के कांग्रेस मॉनिटरिंग कर रही है। अभी जो है हमारे साथ संजय दीक्षित जी हैं जो सदस्य भी वार रूम के और मॉनिटरिंग का मुख्य काम में देख रहे हैं। मैं इन्हीं से जानूंगा क्या कैसे हो रहा है। संजय जी।
धन्यवाद। कांग्रेस पार्टी ने इस बार संगठन को बूथ स्तर तक पहुंचाने के लिए एक कनेक्ट कनेक्ट सेंटर के रूप में वॉर रूम को प्रस्तुत किया है। हम लोग निरंतर uttar pradesh में जो एक लाख बासठ हज़ार बूथ हैं, वहाँ congress के जो हमारा कार्यकर्ता है, हमारा नेता है, उसको चिन्हित कर रहे हैं और ए आई सी सी और पी सी सी से उसको सीधे जोड़ के हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व से जोड़ रहा है। तथा जो सत्रह सीटें जहां हम चुनाव लड़ रहे हैं गठबंधन में, उस पर हमारी विशेष नज़र है। हमारे करीब पैंतीस पॉलिटिकल लीडर्स, वॉलंटियर्स निरंतर यहाँ सुबह से रात तक काम कर रहे हैं। हर लोकसभा के संपर्क में हैं हम। किसी तरह की कोई भी समस्या जो हमारे प्रत्याशी या जिले के संगठन को होती है, हम अपने केंद्रीय नेतृत्व को उसको अवगत कराते हैं और हम लोग निरंतर मॉनिटर कर रहे हैं। और हम लोग का प्रयास है कि congress बूथ स्तर पे अपने वैचारिक लड़ाई, अपने एजेंडा, अपने घोषणा पत्र, अपने न्याय का जो हमारा राहुल जी का संदेश है वो गांव-गांव तक पहुंचे। और जिस तरह का फीडबैक आ रहा है, राहुल गांधी जी जिस बहादुरी से इस अलोकतांत्रिक और एक हिटलरशाही सरकार के खिलाफ पिछले तीन वर्षों से पदयात्रा और जन एक जन आंदोलन की उन्होंने रूपरेखा तय की थी, आज उस जन आंदोलन के कारण uttar pradesh में हर कांग्रेसी कार्यकर्ता और विशेषकर गांव में रहने वाले गरीब, जिस तरह चार सौ रुपये मनरेगा मजदूरों की घोषणा की, मजदूरी की, जिस तरह संविदा मुक्त भारत की राहुल जी ने बात की, जिस तरह गरीब परिवार की महिला मुखिया को एक लाख रुपए साल देने की बात की है, यह सब क्रांतिकारी जो वादे हैं, गारंटी है राहुल जी की, उस गारंटी का एक तूफान के रूप में गांव में प्रभाव है, गरीब व्यक्ति के, नौजवान किसान के में प्रभाव है। और इन सब चीज़ों को हम लोग यहाँ से बैठ के सुनिश्चित कर रहे हैं कि राहुल जी, congress पार्टी, खड़गे जी के नेतृत्व में, हमारे प्रभारी महासचिव अविनाश जी और हमारे क्रांतिकारी प्रदेश अध्यक्ष अजय राय जी के नेतृत्व में हम लोग congress पार्टी का जो ये युद्ध है और जो लोकतंत्र और संविधान बच, बचाने का संकल्प है, उसको आगे बढ़ाएं।
एक सवाल संजय जी और है कि जो समस्या आती है उसका निदान कैसे करते हैं आप लोग?
तत्काल हमारा केंद्रीय नेतृत्व, एक सेंट्रल वॉर रूम है ए आई सी सी में, हमारे प्रभारी महासचिव जी इस पूरी प्रक्रिया को निरंतर उसका मॉनिटरिंग कर रहे हैं और जो भी समस्या आती है वो तत्काल हल हो रही है।
ठीक, thank you. तो देखिए ये वार रूम है, किस तरह वार रूम चलता है रियाज ने आपको दिखाया, रियाज एक बार और दिखा दें कि कैसे वार रूम का काम हो रहा है और लगातार जो है इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है। और संजय के सीधा कहना है कि जो समस्या आती है उसका तुरंत निदान किया जाता है और तुरंत केंद्रीय नेतृत्व को और केंद्रीय जो है दिल्ली में जो बना है वार रूम वहां उसकी जानकारी दी जाती है और उसके बाद जो है समस्या का निराकरण करके जो है लोग फीडबैक दे दिया जाता है। अब देखना है वार रूम से कितनी सफलता मिलती है तो समय की बात है, लेकिन इतना जरूर है कि जैसे जैसे जमाना हाईटेक हुआ है अब पार्टियां भी हाईटेक हो गई हैं और हाईटेक सिस्टम भी लगा लिए गए हैं। कैमरा पर्सन रियाज के साथ टी एन मिश्रा, Janta TV, लखनऊ।
और अब रुख करेंगे tabadtod खबरों का। बदायूं में समाजवादी पार्टी ने सपा प्रत्याशी आदित्य यादव के कार्यालय का हुआ उद्घाटन। सड़क पर नेताओं की गाड़ियां पार्क होने से लगा जाम, ट्रैफिक पुलिस ने काटे चालान।
फर्रुखाबाद में निर्वाचन आयोग ने कलेक्ट्रेट में मीडिया प्रमाणन और निगरानी समिति की स्थापना, भ्रामक समाचारों और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर की जाएगी साइबर पेट्रोलिंग। मेरठ में सपा प्रत्याशी के पति पर बरसे पूर्व मंत्री हाजी याकूब, जनसभा में लगाए गंभीर आरोप। आगरा में विधायक और पूर्व विधायक के बीच जुबानी जंग, पूर्व विधायक चौधरी उदय भान सिंह ने कसा तंज, कहा जिस थाली में खाया उसमें नहीं करना चाहिए छेद। अलीगढ़ पहुंची वोट फॉर नेशन नारे को लेकर तमिलनाडु की बुलेट रानी, तमिल रामलीला मैदान पर लोगों ने किया स्वागत, लोगों से की वोट करने की अपील। रायबरेली में लोकसभा चुनाव को लेकर जिला प्रशासन हुआ अलर्ट, डी एम ने राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ की मीटिंग, कलेक्ट्रेट परिसर के बचत भवन में हुई मीटिंग। पीलीभीत में bjp प्रत्याशी ने आचार संहिता की उड़ाई धज्जियां, वोट के लालच में लोगों को मुफ्त में दिया पेट्रोल, युवाओं को पैसे देकर कराया प्रचार। बांदा में एस पी के निर्देशन से चलाया जा रहा अग्नि सेफ्टी अभियान, लीकेज गैस और सिलेंडर के आग लगने के प्रति किया जा रहा लोगों को जागरूक, चौदह से बीस का तारीख तक चलेगा कार्यक्रम। आगरा में डी एम ने नामांकन स्थल का किया निरीक्षण, सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम का लिया जायजा, प्रत्याशियों से नियमों का पालन करने की भी अपील। उन्नाव जिला अस्पताल का डी एम ने किया औचक निरीक्षण, स्वास्थ्य सुविधाओं में मिली बड़ी खामियां, लैब टेक्नीशियन को फटकार लगाने की बात पुलिस हिरासत में भेजा। संत कबीर नगर में सड़क दुर्घटना में घायल बच्चे को मंत्री संजय निषाद ने पहुंचाया अस्पताल, ट्रॉली से गिरकर हुआ था घायल। गोंडा में गेहूं लदे ट्रैक्टर ट्रॉली ने बाइक को रौंदा, मौके पर ही महिला की दर्दनाक मौत। फतेहपुर में बेकाबू ट्रक ने स्कूटी को कुचला, हादसे में स्कूटी सवार शिक्षिका की मौत, मौके से फरार हुआ चालक। फर्रुखाबाद में अज्ञात वाहन ने बाइक को रौंदा, हादसे में युवक की दर्दनाक मौत, ससुराल जाते समय हादसा। रायबरेली में तेज रफ्तार का कहर, ई रिक्शा और बाइक की टक्कर, हादसे में बाइक सवार युवक और ई रिक्शा चालक हुआ घायल। आगरा में तेज रफ्तार बेकाबू डंपर ने स्कूटी को मारी टक्कर, हादसे में सोलह वर्षीय किशोर की मौत, पांच साल की मासूम घायल, स्कूल से घर वापस लौटते समय हुई घटना। बांदा पुलिस ने गांजा तस्करों पर कसा शिकंजा, पांच तस्करों को किया गिरफ्तार, सौ किलो से ज्यादा गांजा हुआ बरामद। रायबरेली में हुआ दर्दनाक सड़क हादसा, दो कारों की टक्कर में मासूम की मौत, मौके पर पहुंची पुलिस ने कारों को अपने कब्जे में लिया। रायबरेली में बस स्टॉप पर चालकों परिचालकों ने जमकर काटा हंगामा, टिकट मशीन लेने के लिए घंटों करना पड़ता है परिचालक को इंतजार।
अलीगढ़ में बेखौफ बाइक सवार बदमाशों ने महिला से लूट की, पैसों और ज्वेलरी से भरा बैग लूटकर हुए फरार। एटा में थाना नया गांव पुलिस की tabadtod कार्रवाई, क्षेत्र में चल रही अवैध असला फैक्ट्री को पकड़ा, अवैध कारोबारियों में मचा हड़कंप। सिद्धार्थनगर में पुलिस ने मारी छापामारी कार्रवाई, मेडिकल की दुकान से एक पेटी शराब बरामद, शराब रखकर मेडिकल स्टोर के अंदर की जा रही थी ब्लैक में बिक्री। इटावा में पेड़ से मजदूर ने फांसी लगाकर की आत्महत्या, परिजनों का बुरा हाल, मौके पर पहुंची पुलिस, जांच पड़ताल में जुटी। उन्नाव में गिरी दीवार को बनाने पर दबंगों ने युवकों से मारपीट की, लाठी डंडों से बोला हमला, पुलिस ने घायल को अस्पताल में भर्ती कराया। फर्रुखाबाद में ओमनी कार में अचानक से लगी आग, लोगों में मची अफरा तफरी, माली ने आग पर पाया काबू। रायबरेली में लिफ्ट कांड का मामला, होटल में लगी लिफ्ट टूटने से हादसा, क्षमता से अधिक लोग लिफ्ट में थे सवार। रायबरेली में बहन बहन में हुई नोकझोंक, मानसिक रूप से विक्षिप्त महिला ने खाया जहरीला पदार्थ, परिजनों ने महिला को अस्पताल में एडमिट कराया। झांसी में लापता मासूम गड्ढे में मिला शव, सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस, पीड़ित परिवार में कोहराम। झांसी में भाई ने भाई की पत्थर से कुचलकर की हत्या, मामूली विवाद के चलते घटना को दिया अंजाम। बुलंदशहर में पुरानी रंजिश के चलते दो पक्षों में खूनी संघर्ष, दो की मौत, दर्जनों लोग हुए घायल। हमीरपुर में पंद्रह वर्षीय किशोर हनी ट्रैप का शिकार, वीडियो बनाकर किया ब्लैकमेल। फिरोजाबाद में तहसील परिसर में युवक ने किया फांसी लगाने का प्रयास, पिता ने पुत्र को हिस्सा देने पर किया विरोध, काफी देर तक समझाने के बाद युवक को पेड़ से उतारा। फतेहपुर में दिखी चौकी इंचार्ज की दबंगई, बाबा साहब की रैली में शामिल हुए युवक को पीटा, वीडियो वायरल। हमीरपुर में दर्दनाक हादसा, महिला ने चार माह की मासूम समेत खुद को आग लगाकर दी जान, घरेलू कलह बताई जा रही वजह। आगरा पुलिस ने अवैध तमंचा बनाने वाली गैंग का किया पर्दाफाश, तीन गिरफ्तार, कब्जे से दस तमंचा और जिंदा कारतूस बरामद हुए। चंदौली में नवविवाहिता का खेत में मिला शव, परिजनों का बुरा हाल। बांदा पुलिस ने अवैध शस्त्र फैक्ट्री का किया खुलासा, छापेमारी में एक आरोपी गिरफ्तार हुआ। सहारनपुर में ईद के मेले में दो पक्षों में जमकर मारपीट, वीडियो वायरल, पुलिस के संरक्षण में बिना अनुमति के मेला लगाने का भी आरोप।
बुलंदशहर में बाबा साहब के झंडे को उतारने को लेकर लोगों में दिखा रोष, पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर खुलवाया जाम। फर्रुखाबाद में डी एम ने गेहूं की कटाई कर क्रॉप कटिंग का किया शुभारंभ, एस डी एम को क्रॉप कटिंग का दिया गया प्रशिक्षण। अलीगढ़ में महिला ने फांसी पर लटक कर दी जान, मानसिक बीमारी से पीड़ित थी महिला। गाड़ियों को मॉडिफाइड करवाने वालों पर अलीगढ़ पुलिस की कार्रवाई, रेलवे स्टेशन के पास चेकिंग के दौरान जब्त की मॉडिफाइड बाइक।